प्रतिवर्ष यानी कि हर साल 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, आपका सिविल सर्विस यानी कि UPSC, ias हो गया, या फिर स्टेट PCS में MPPSC हो गया, Bihar PCS, Chhattisgarh PCS, Rajasthan PCS, Uttar Pradesh PCS, या फिर आप देखिए वनडे एग्जाम होते रहते हैं, SSC, Bank, Railway, या आप देखिए टीचर्स, शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, पुलिस के लिए, दरोगा के लिए, पटवारी के लिए, इस तरह के अनेकों एग्जाम होते हैं। और इन सब के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे तो आपको मालूम होगा कि इस तरह के जो दिवस मनाए जाते हैं उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपके प्रीलिम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और मैं इसीलिए कहता हूं आप लोगों से कि आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके 4 से 5 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर जरूर उठा के देखा करिएगा। तो आज हम लोग विश्व स्वास्थ्य दिवस के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। इसकी शुरुआत कब हुई थी, क्यों मनाया जाता है और इसे मनाने का उद्देश्य क्या है, और आप देखेंगे कि इसकी थीम क्या रखी गई, सब्जेक्ट क्या रखा गया है इस साल का, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। और अगर इस टॉपिक से आपकी परीक्षा में क्वेश्चंस आएगा तो आप लोग इस क्लास को देखने के बाद उसका आंसर दे पाएंगे। क्या पाएंगे? दे पाएंगे। और हर साल 7 अप्रैल को मनाया जाता है। तो आप देखेंगे कि विश्व स्वास्थ्य दिवस की कल्पना 1948 में प्रथम स्वास्थ्य महासभा में की गई थी और इसे वर्ष 1950 से मनाना शुरू किया गया था, 1950 से। और देखिए एक तरह से आप देखेंगे दुनिया भर में लोग स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहे और इसलिए ये दिवस मनाया जाता है कि स्व-, अपने स्वास्थ्य के प्रति तो जागरूकता रहे, रखें, स्वस्थ रहे, इसे प्रतिवर्ष मनाया जाता है। और प्रत्येक वर्ष इसके तहत विश्व भर के लोगों की स्वास्थ्य चिंता के किसी विशिष्ट विषय पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। इस बार की थीम यानी कि सब्जेक्ट देखें 2023 का, तो health for all इस बार की थीम रखी गई है। हो सकता है कि डायरेक्ट आपसे क्वेश्चंस पूछ ले कि विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है, तो आप बोल देंगे 7 अप्रैल को। और इस बार की थीम क्या रखी गई है? Health for all. और विश्व स्वास्थ्य दिवस पर भारत की पहल देखें तो 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के अवसर पर लोगों के बीच गैर संचारी रोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए स्वास्थ्य शिविर का आयोजन भी किया गया था। और विश्व स्वास्थ्य दिवस का उद्देश्य वैश्विक स्वास्थ्य मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाना, असमानताओं को दूर करके स्वास्थ्य समानता को बढ़ावा देना, हितधारकों के बीच सहयोग को प्रोत्साहन करना और विश्व भर में स्वास्थ्य परिणामों में सुधार के प्रगति की प्रगति को उजागर करना और इसमें अच्छे स्वास्थ्य के महत्व के पर लोगों को शिक्षित करना और स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुंच प्रदान करना, वंचित समुदायों, निम्न तथा मध्यम आय वाले देशों में बीमारियों के बोझ को कम करना इसमें शामिल है। और आप सभी जानते हैं कि स्वास्थ्य और शिक्षा दुनिया भर में महंगी है और बहुत सारे इसके अभाव में भी जीते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर पैसा नहीं है तो अच्छी स्वास्थ्य व्यवस्था भी उपलब्ध नहीं करवा पाते हैं, आप लोगों के लिए नहीं हो पाती है, बच्चों के लिए शिक्षा नहीं उपलब्ध हो पाती है। तो दुनिया भर दुनिया भर में एक आंदोलन भी चलता है कि दुनिया भर में शिक्षा और स्वास्थ्य बिल्कुल फ्री होना चाहिए, चाहे वो कोई भी इलाज हो, कितनी भी शिक्षा लेने की बात हो, लेकिन लागू हो तब तो। कई लोग तो कहते हैं मौलिक अधिकारों में शामिल कर देना चाहिए इसे। और 7 अप्रैल 1948 को विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी और इसीलिए आप देखते हैं कि 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। स्वास्थ्य के लिए संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी की स्थापना 1948 में हुई थी। अब आप कहोगे कि संयुक्त राष्ट्र की बात हुई है, यूनाइटेड नेशंस की, तो आप देखेंगे इसकी स्थापना 24 अक्टूबर उन्नीस कब 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। तो 24 अक्टूबर आप लोग याद रखिएगा, विश्व क्या मनाया जाता है, यूएन दिवस भी मनाया जाता है। डब्ल्यू एच ओ यानी कि world health organisation का मुख्यालय आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिल जाएगा। इसमें एक सौ चौरानवे सदस्य देश शामिल हैं, जिसमें से 150 देशों में प्रादेशिक कार्यालय, 6 क्षेत्रीय कार्यालय भी शामिल हैं। यह एक अंतर सरकारी संगठन है और आमतौर पर स्वास्थ्य मंत्रालयों के माध्यम से अपने सदस्य देशों के सहयोग से काम करता है। क्या करता है? काम करता है। और इसके उद्देश्य की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्य पर निर्देशन और समन्वय प्राधिकरण के रूप में कार्य करना, संयुक्त राष्ट्र विशेष विशिष्ट एजेंसियों, सरकारी स्वास्थ्य प्रशासनों और पेशेवर समूहों और ऐसे अन्य संगठनों के साथ प्रभावी सहयोग स्थापित करना और बनाए रखना जिन्हें उचित समझा जा सकता है। अनुरोध पर स्वास्थ्य सेवाओं को सुदृढ़ करने में सरकारों को सहायता प्रदान करना, स्वास्थ्य की उन्नति में योगदान देने वाले वैज्ञानिकों और पेशेवर समूहों के बीच सहयोग को बढ़ावा देना भी इसका उद्देश्य है। और आप देखें शासन की बात करें तो विश्व स्वास्थ्य सभा डब्ल्यू एच ए, विश्व स्वास्थ्य सभा डब्ल्यू एच ओ का शासी निकाय है, जिसमें डब्ल्यू एच ओ के सभी सदस्य देशों के प्रतिनिधि मंडल शामिल होते हैं और यह जेनेवा स्विट्जरलैंड में वार्षिक रूप से आयोजित की जाती है और कार्यकारी बोर्ड द्वारा तैयार किया गया विशिष्ट स्वास्थ्य एजेंडा इस सभा का केंद्रीय विषय होता है। और ये आप देखेंगे कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा कुछ रिपोर्टें भी इससे जुड़ी हुई है। विश्व स्वास्थ्य सांख्यिकी, विश्व स्वास्थ्य रिपोर्ट, वैश्विक तपेदिक रिपोर्ट, विश्व स्वास्थ्य वैधशाला डेटा, वैश्विक हेपेटाइटिस रिपोर्ट, मधुमेह पर वैश्विक रिपोर्ट, शराब और स्वास्थ्य आदि पर वैश्विक स्थिति रिपोर्ट इससे जुड़ी हुई है। किससे? डब्ल्यू एच ओ से। तो मुझे लगता है कि आपके हर सवाल का जवाब यहाँ मिल गया होगा और आप लोग पढ़ते रहिए। अगर कोई आपका सवाल हो मेरे लिए, कोई सुझाव हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं।